चलिए अगले पार्ट पे आ जाते हैं। Over subscribed. Sir over subscribed, अगर हम over subscribed की बात करें तो over subscribed का मतलब पता ही है आपको, क्या पता है आपको कि जितने हमने इशू किए कहीं उससे ज्यादा एप्लीकेशन आ गया, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ इशूड तक ही दे सकते हैं, उससे ज्यादा तो दे ही नहीं सकते। चलिए इसके अंदर मैं केसेस बना देता हूं। When full amount refund, when full amount, sorry full नहीं, व्हेन, हाँ ठीक है, फुल अमाउंट एडजस्टेड। तीसरा case when partly adjusted and partly refund. ये चार तीन केसेस हैं और इसके अंदर थोड़ा सा हम टाइम लगाना चाहेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहता है, कॉन्सेप्ट को समझना जरूरी है। पहले केस के लिए एग्जाम्पल, पहले केस के लिए एग्जाम्पल, सर एग्जाम्पल मैंने कहा इशूड किया, मैंने इशूड किया मैंने ten thousand share and application receive eleven thousand share, ठीक है। पेबल एज दस रुपए का एक ही है, पेबल होगा दस रुपए का जो है उसका मैं कुछ डिटेल दे देता हूं। जनरली मैं ज्यादा लंबी कॉल नहीं रख रहा, खूब सारे इसके अंदर हम ऑप्शन ले लेते हैं। मेरे मन में बहुत सारे क्वेश्चन है, वो सारे क्वेश्चन मैं यहाँ कर देता हूँ। सर दो रुपये, छः रुपये और दो रुपये, ठीक है। Case number one, when full amount, या मैं इसको पूरे बुक के लैंग्वेज में लिख देता हूं, excess application rejected. Case number two, excess application adjust towards on allotment. Case number three, 500 share, 5 के जगह पे और कुछ रखते हैं कंफ्यूजन ना रहे, 200 share were rejected and balance adjusted. तीन केसेस मैंने बनाए, एक ही सवाल रहेगा, एक ही सवाल को हम तीन तरीके से करेंगे जिससे कि हमारा तीनों केसेस क्या हो जाए, फटाफट कंप्लीट हो जाए। चलिए सर यहां से स्टार्ट करते हैं। केस नंबर वन, सबसे पहली entry bank account debit to क्या आएगा बताओ, शेयर एप्लीकेशन। अब सारी एंट्री ना जो एप्लीकेशन रिसीव हुआ पहली एंट्री हम उससे करेंगे। तो यहां पे क्या आने वाला है सर, ग्यारह हजार गुना में दो, यानी सर बाईस हजार। बीइंग मैं किसी का नहीं लिखूंगा क्योंकि ऑल्दो आपको पता है कि बीइंग किसका क्या होने वाला है, that's it. Share application to equity share capital, और क्योंकि पहले केस में बोला एक्सेस एप्लीकेशन रिजेक्टेड, तो जैसे आपने पैसे लिया ना वैसे आपको रिफंड करना होगा। ये तो बाईस हजार आ गए आपके, आपके पास राइट ही नहीं है इक्विटी शेयर में ज्यादा क्रेडिट कर दे दस हजार से, तो आप दस हजार इंटू में दो सिर्फ बीस हजार ही रख सकते हैं यहाँ पे। बाकी के जो आपके एक हजार एक्स्ट्रा आए हैं ना, एक हजार इंटू में दो, उसको रिफंड करेंगे, और रिफंड करने के लिए क्रेडिट करना पड़ेगा आपको बैंक। सर रिफंड करने के लिए बैंक क्यों भाई, लिया था तो डेबिट किया था ना आपने, तो रिफंड करेंगे तो क्या करेंगे, अपने बैंक को क्या कर देंगे आप सर, क्रेडिट कर देंगे। क्लियर है ये? इसके बाद कौन सी एंट्री है सर, Share allotment to equity share capital, share allotment to equity share capital कितने रुपए आ जाएगा सर? सिंपल सी बात है, छह रुपए इंटू में, अब सारी एंट्री दस हजार से होगी, ध्यान रखनी है आपको ये बात। तो यानी साठ हजार, हर जगह पे मैं बता रहा हूं जो आपके डाउट हो सकते हैं। फिर क्या होगा सर, बैंक में पैसा आ जाएगा किसके टू, शेयर अलॉटमेंट, बैंक में पैसा आ जाएगा शेयर अलॉटमेंट का। सर कितना आएगा बैंक में पैसा? सेम साठ हजार रुपए हमारे बैंक में पैसा आ जाएगा। किसी को कोई दिक्कत? इसके बाद क्या करें, इधर कर देते हैं दो एंट्री बाकी के, ठीक है, क्योंकि मैं उधर कोशिश करूंगा कि तीनों केसेस एक ही जगह दिखा दूं आपको। Share final call, share final call to equity share capital, share final call to equity share capital. Sir कितने आ जाएंगे यहाँ पे? सर यहाँ पे फाइनल कॉल भी दो का है, तो अब जो एंट्री होगा वो दस हजार से ही होगा इंटू में दो, यानी सर बीस हजार। और अगली एंट्री क्या होगी? Bank to share final call, यानी सर बीस हजार। एक चीज मैं नोटिस कर पा रहा हूं, शायद आप कर रहे हो या नहीं कर रहे, कि सर इसके अंदर ना जो बदलाव आ रहा है ना वो सिर्फ सेकंड एंट्री में आ रहा है, बाकी तो वही है जो हम सीखते आ रहे हैं। जो बदलाव आ रहा है वो सिर्फ और सिर्फ सेकंड एंट्री में आ रहा है, बाकी तो वही है जो सीखते आ रहे हैं। तो यानी आपको मेजरली चेंजेस पता है कहां देखने को मिला मुझे, और शायद आपको भी मिल रहा होगा वो इस एंट्री में, बाकी तो सब सेम ही है। और चेंजेस भी क्या देखने को मिला कि जो एक्स्ट्रा एप्लीकेशन थे उसके रिफंड कर दिए। रिफंड करने के लिए हमने इस्तेमाल क्या कर लिया सर? बैंक। बताइए किसी को कोई डाउट है यहां तक? यहां तक किसी को doubt? Case number one done कर चुके हैं हम। अभी हैंड रेज का मैं किसी का भी आंसर नहीं दूंगा, हैंड रेज का भी टॉकिंग नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे फटाफट सिक्योरिटी प्रीमियम सारे कॉल्स इन एरियर वगैरह देखो जल्दी जल्दी निपटाते हैं आज, क्योंकि इस चैप्टर में मैं इतना टाइम नहीं देना चाहता बीइंग, क्योंकि ऑलरेडी ट्वेल्थ का एक फोल्डर ना मैंने डाल दिया। एक बच्चे का आज डाउट भी आया था, सर मैं साइंस स्ट्रीम से हूँ तो मुझे क्या देखना चाहिए, तो मैंने ना ट्वेल्थ वाले फोल्डर क्लासेस ही बताए हैं, वो आपको क्लास देखनी पड़ेगी पूरी पूरी डिटेल में, उसके बाद फिर आगे फर्दर बढ़ पाएंगे जो भी टाइम है आपके पास अवेलेबल। सर चलिए case number two, case number two में क्या कहता है सर, एक्सेस एप्लीकेशन को क्या कर दो आप, वापसी मत करो, उसे क्या कर दो, एडजस्ट कर दो। तो हमारी पहली एंट्री जो होगी और वो होगी हमारी bank account debit to share application, ठीक है, टू शेयर एप्लीकेशन कितने रुपए से होने वाली है पहली एंट्री सर? अगेन आपका ग्यारह हजार, यानी पहली एंट्री ग्यारह से, ये तो बाईस ही रहेगी। फिर share application to equity share capital, अब जो जिसको हम वापसी नहीं करेंगे ना, ये तो बाईस आ जाएगा सर, और ये हम दस हजार से ऊपर लॉ अलाउड ही नहीं करता इशू करना, क्योंकि परमिशन ही दस का लिया है, तो दस हजार से जब अलाउड ही नहीं कर रहा तो ये मैक्सिमम कितना आ जाएगा सर? बीस हजार। बाकी हम इसे एडजस्ट कर देंगे, एक हजार को आगे ले जाएँगे, कितने रुपए? दो रुपए, यानी दो हजार रुपए। कहाँ एडवांस चला जाएगा ये, एडवांस ऑन अलॉटमेंट दो हजार रुपए। सर ये चला गया एडवांस ऑन अलॉटमेंट दो हजार रुपए। चलिए अगली entry, share allotment to equity share capital. हमने भैया यहाँ पे share allotment to equity share capital किया और अगली एंट्री अगेन दस हजार से होनी है, दस हजार इंटू में आपका छह रुपए यानी सर साठ हजार होना है। लेकिन अब थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा कि बैंक के अंदर अब साठ हजार थोड़ी आएँगे, कुछ व्यक्ति ऐसे थे जिनके पैसे मैंने दिए नहीं, जिन्होंने एडवांस दे रखा था। तो मैं एडजस्टमेंट अलॉटमेंट का मतलब क्या है कि भाई आप जो पैसे हैं ना एक्स्ट्रा दे रहे हो ना, अब हम आपसे अलॉटमेंट पे आपके पैसे अभी वापसी नहीं देंगे। मान लेते हैं कि आपने, मुझे पता है, सिंपल सा एक एग्जांपल लेते हैं कि आप जो है वो मेरे से, मान लेते हैं कोई एप्पल आप लेते हो मेरे से, डेली कोई फ्रूट लेते हो, ठीक है, और आपने एक दिन मुझे डेली के दो फ्रूट, आप फ्रूट पता नहीं कितना लेना, आपने मुझे चार एप्पल के पैसे दे दिए चार रुपए, और आपको डेली एप्पल लेना ही लेना है, लेकिन मेरी दुकान में बचा हुआ सिर्फ दो एप्पल है, तो मैंने आपको दो एप्पल दिए, इसका मतलब दो सेब दे दिया, मेरे पास आपके पैसे एडवांस रह गए। कितने एडवांस रह गए? दो। अगले दिन फिर आए, आपने बोला भैया चार एप्पल और दो, तो अगली बार फिर से मैं आपसे चार रुपए ना मांग के मैं कितने मांगूँगा आपसे? दो रुपए। समझ रहे हो क्यों दो रुपए मांगूँगा? क्योंकि दो रुपए आपके क्या थे? एडवांस थे। तो सेम इसी तरीके से आपसे मैंने कुछ पैसे एडवांस ले रखे हैं अलॉटमेंट के नाम के, कितने? दो हजार। और अलॉटमेंट पे मैं मांग कितना रहा हूं सर? साठ हजार। तो आप क्या कहोगे सर, पहले के दो हजार एडवांस भी तो हमने दे रखे हैं, तो इसका मतलब मैं अब देने वाला हूं कितना? फिफ्टी एट थाउजेंड। और यहां पे हम एंट्री कर देंगे advance on allotment that is two thousand और to share allotment that is sixty thousand rupees.
अगली एंट्री, अगली एंट्री बिल्कुल सेम रहने वाली है, same as case number one. मैं करने में ज्यादा टाइम नहीं लगा रहा क्योंकि मुझे तीनों केस करना है, ठीक है। फाइनल कॉल की एंट्री, यहाँ तक किसी को डाउट है, आप ध्यान से अगर फोकस करना चाहते हैं और देखना चाहते हो तो मेरी बात को ध्यान से देखिएगा। मैं एंट्री को वहाँ पे अलग कलर में कर देता हूँ आपके लिए, सो that आप अच्छे से देख पाए कौन सा कलर करें। ये एक तो इस एंट्री को थोड़ा गौर से देखिएगा और ठीक है, और एक इस एंट्री को देखिएगा, मेजरली चेंजेस यहाँ पे देखे गए हैं, और एक इस एंट्री को। केस नंबर टू में तो दो जगह इंपैक्ट आया है इसका, लेकिन केस नंबर वन में सिर्फ एक जगह इंपैक्ट। इसको फोकस करिए, बाकी तो सारा आपका सेम ही है। समझ में आ रहा है आपको बात? कोई दिक्कत है यहाँ तक? यानी सर जब एडवांस होगा तो हमारा एप्लीकेशन रिसीव जब करते हैं वहाँ पे भी एक कुछ माइनस प्लस देखना पड़ेगा, और व्हेन पेमेंट रिसीव करेंगे हम आगे जहाँ के लिए एडवांस है वहाँ के लिए भी हमें देखना पड़ेगा। चलिए सर इसके बाद अगले पॉइंट पे आ जाते हैं हम फटाफट से। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा केस नंबर थ्री। तीनों केस के बाद फिर हम एडवांस केसेस पे जाएँगे। एंट्री क्या होगी हमारी, पहले bank account debit, colour change करते हैं। एंट्री होगी bank account debit to share application. Sir again बाईस हजार रुपए। अब तो आपको पता चल गया होगा कि जितना पहली एंट्री एप्लीकेशन रिसीव से करेंगे हम इन केस ऑफ एडवांस, और बाकी की एंट्री हम किससे करेंगे, इशूड से करेंगे। अगली एंट्री होगी share application to equity share capital, और टू बैंक से पैसे वापस करना है सर, और टू एडवांस भी लेना है हमें, एडवांस ऑन अलॉटमेंट। समझिएगा इसको। देखिए यहाँ पे तो आपके कितने आ जाएँगे सर, बाईस हजार। इक्विटी शेयर में कितने आ जाएँगे, दस हजार गुणा में दो, इससे ऊपर तो हो ही नहीं सकता। दैट इज थर्ड केस कहता है दो सौ शेयर को रिजेक्टेड करें, तो जिसको आपने रिजेक्टेड करे उसके बैंक से पैसे वापस कर दीजिए, यानी दो सौ इंटू में दो, दैट इज आपका चार सौ। और बाकी को हमने एडजस्ट कर लिया टुवर्ड्स अलॉटमेंट, तो आगे का कितने थे हमारे, कितने एक्स्ट्रा थे, हजार, हजार में से कितने को वापसी कर दिए, दो सौ को वापसी कर दिए, तो कितने शेयर के एडजस्ट कर सकते हैं बताइए, आठ सौ का। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सर बाकी एडजस्ट करेंगे, दैट इज एट हंड्रेड इंटू में टू, और वो आ जाएगा हमारा सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज। शायद लाइव वाले बच्चों को कुछ को ना दिख रहा हो तो ये लीजिए, अब दिख जाएगा आपको।
कोई डाउट इसमें? अगली एंट्री करते हैं, एक बार मुझे करने दीजिए, फिर फटाफट एक बार क्विकली समझा देंगे सारा। फिर अगली एंट्री क्या होगा हमारा, share allotment to equity share capital, कितने रुपए सर? साठ हजार। कितने रुपए? साठ हजार। लेकिन जब बैंक में पेमेंट लेने आएँगे तो कौन बच्चा बताएगा बैंक में कितना पेमेंट आएगा? बैंक में आना चाहिए हमारा साठ हजार। क्या पूरे साठ हजार आएँगे या कट के आएँगे? कट के आएँगे। बताइए कितना पेमेंट कट के आएगा, दिमाग लगाइए कितने पेमेंट कट के आएगा। बच्चे कह रहे हैं सर जब दो हजार एडवांस था तो अट्ठावन हजार रुपए कॉल करना चाहिए था ना। देखो ग्यारह बारहवीं क्लास के अंदर ऐसे किया जाता था, लेकिन लॉजिकली मैं अभी थोड़ा डिस्कस करूँगा, मैंने कमेंट देख लिया, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, फिर मैं आपको बिल्कुल क्लियर करूँगा कि क्यों मैंने ऐसे किया है। फटाफट से बताइए आप यहाँ, यहाँ पे बताइए कितने पेमेंट आएँगे। सभी ने जवाब दे दिया सर, कितने सर? इसमें से माइनस हो जाएगा जितना एडवांस है, एडवांस कितना है सोलह सौ, तो सोलह सौ माइनस कर देंगे तो अट्ठावन चार सौ। एडवांस ऑन अलॉटमेंट कितने? सोलह सौ, और टू शेयर अलॉटमेंट कितने? साठ हजार। बाकी सेम होगा एज, अरे एडर रेट लिख दिया, एज केस नंबर वन। ठीक है, अब एक बच्चे का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया, मैं बता देता हूं, जिसको इंपॉर्टेंट लगे रिटेन कर लेगा, जिसको नहीं इंपॉर्टेंट लगता वो छोड़ देगा। मैं एक बड़ी सीधी सी बात पूछता हूं, मान लो मैंने इशू किया, इशू किया दस हजार शेयर, ठीक है, ध्यान देना, और मैं टेन रुपए का इशू कर रहा हूं, तो इसका मतलब सर शेयर कैपिटल जो है वो कितने का होगा? दैट इज वन लाख। ठीक है, आपके सामने मैं बैलेंस शीट में प्रैक्टिकल बता रहा हूं, कुछ बच्चे ना ट्वेल्थ क्लास में पढ़ते हैं, हाँ ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा ट्वेल्थ में गलत पढ़ रहे हैं, लेकिन वो कुछ आधे पार्ट कर लेते हैं। तो मेरे हिसाब से सर शेयर होल्डर फंड जो होता है, यानी शेयर कैपिटल जो होना चाहिए बैलेंस शीट में, वो कितना होना चाहिए? एक लाख रुपए। ठीक है, लेट सपोज एग्जाम्पल के इसको दो टुकड़े में बांट देते हैं, मैंने कर दिया आठ रुपए और दो रुपए। क्लियर, मैंने क्या कर दिया आठ रुपए और दो रुपए। साथ के साथ इधर हमारा बैंक में भी पैसा आ जाएगा कितना, सेम एक लाख रुपए। चलिए अब मैं इसको क्या करूँ, journal entry करूँ। क्या करूँगा मैं, बैंक से पहले स्टार्ट करता हूँ। मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, पाँच मिनट में क्लियर हो जाएगा। To share application, that is आपका कितना आ जाएगा, आठ रुपए हमारा एप्लीकेशन का है और दो रुपए आपका अलॉटमेंट या फाइनल कॉल कह रहे हो। तो सर ये कितना आ जाएगा आपका, अस्सी हजार और share allotment application to equity share capital कितने आ जाएंगे? अस्सी हजार। उसके बाद देखिए share allotment to equity share capital कितने आ जाएंगे? अस्सी हजार और अस्सी हजार। इसके बाद सर बैंक में पेमेंट आ जाएगा to equity share allotment, bank to share allotment. रफली करूंगा, बस आप अमाउंट को फोकस रखिए। हाँ, मैंने गलत लिख दिया है ना, बीस आएगा ना, बीस हजार और बीस हजार। अब देखिए बैंक बैंक वालों को जोड़ लेते हैं। सर बैंक बैंक वाले में कितने पैसे आए? एक बैंक में ये आया और एक बैंक में आया, तो बैंक एक लाख पूरे हो गए। शेयर कैपिटल जोड़ लेते हैं, एक ये शेयर कैपिटल आया, एक शेयर कैपिटल, इस तरीके से ये एक लाख रुपए हमारे शेयर कैपिटल में बन गया। चलिए अगर मैं यहां पे एडवांस लिख दूं, ठीक है, एक बात समझना, मैंने कहा दस हजार था सर, एट द रेट आपका टेन रुपीज ईच है और एप्लीकेशन रिसीव सपोज करो मैं ग्यारह हजार लिख दूं, करेक्ट, और आपका रेशो है ये एट और दो का, ठीक है, यही कहानी फिर से लेके चलते हैं। तो हमारे बैंक में कितना पैसा आएगा, और सारा मैं एडजस्ट करने वाला हूं, रिफंड नहीं करूंगा, सारा क्या करूंगा, एडजस्ट करूंगा। तो bank account debit to share application क्या लिखोगे सर आप? Sir bank account debit to share application आप लिखने वाले हो ग्यारह हजार, क्योंकि एप्लीकेशन ये रिसीव है, ग्यारह हजार इंटू एट कितने, एटी एट थाउजेंड। मैंने बोला सारा मैं एडजस्ट करूंगा, और मैंने क्या करा फिर शेयर एप्लीकेशन और to equity share capital, equity share capital में तो अभी भी कितना आएगा अस्सी हजार, और ये कितना है एटी एट थाउजेंड, और टू एडवांस कर दूंगा, एडवांस ऑन अलॉटमेंट कितने कर दिए मैंने, चलो मैं एक बार हाँ एडवांस ऑन अलॉटमेंट कितने कर दिए, आठ हजार, करेक्ट है। अब बच्चे बोलते हैं सर एक काम करिए ना आप, हमने थोड़ा सा शॉर्टकट मारा है, क्या करा है sir, bank account debit, sorry bank से पहले मैं कॉल कर लूं अलॉटमेंट का, share allotment to equity share capital, sir share allotment to equity share capital कितने बोलूं मैं, दस हजार गुना में दो यानी सर बीस हजार। बिल्कुल फोकस करके सीखिएगा। सर एक काम करिए ना, मैंने बोला ठीक है आपको जो समझ रहे हैं ना वही काम कर देते हैं। बैंक टू शेयर अलॉटमेंट कितने आ गए, बैंक टू शेयर अलॉटमेंट में, बैंक टू शेयर अलॉटमेंट में कितने आ गए, कितने, बारह हजार माइनस करके ना बारह हजार। चलिए फोकस करिएगा, ध्यान से सुनिएगा मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं और मैं क्यों करता हूं। अब यहां पे कैपिटल कैपिटल जोड़ो, अब एक बार इस पे आ जाए फिर अगेन, ये बैंक बैंक यहां आ गया, शेयर कैपिटल शेयर कैपिटल यहां आ गया। अब ध्यान से देखना, शेयर एप्लीकेशन यहां पे क्रेडिट और शेयर एप्लीकेशन यहां पे क्रेडिट, कट गया ये, मैं काट दूं इसको, यहाँ पे देखना, शेयर अलॉटमेंट क्या है, डेबिट, और यहाँ शेयर अलॉटमेंट ये भी कट गया, यानी बैलेंस शीट में से वही अमाउंट उठ के आया है जो कि नहीं कटा, सीधी सी बात है। यहाँ पे काटने की कोशिश करते हैं, यहाँ पे देखिए बैंक, ठीक है सर, और बैंक को जोड़ लेते हैं, तो बैंक बैंक कितना हो गया, ये 88 और ये कितना हो गया 12, यानी बैंक में तो 1 लाख पूरा हो रहा है। शेयर कैपिटल को ऐड करते हैं, एक शेयर कैपिटल 80 ये और शेयर कैपिटल ये, ये भी पूरा हो गया। अब काटने की बारी आ गई, आपका शेयर एप्लीकेशन यहाँ डेबिट और यहाँ शेयर सॉरी क्रेडिट और यहाँ डेबिट, ये आपस में क्या हुए, कैंसिल आउट। अब आ जाते हैं एडवांस, एडवांस जो है कहीं कैंसिल आउट हो रहा है हमारा, नहीं हो रहा, ये रह गया। शेयर एप्लीकेशन अलॉटमेंट यहाँ कितने का और यहाँ कितने का, तो ये कैंसिल आउट होगा क्या, नहीं होगा। अगर मैं कैंसिल करना भी चाहूँ तो यहाँ पे एक्स्ट्रा कितना बच जाएगा हमारा, आठ हजार रुपए बच जाएगा, है ना, बारह और आठ, यानी अल्टीमेटली हमारे दो अकाउंट कैंसिल नहीं हो पाए। ये अकाउंट कैंसिल नहीं हो पाया, ठीक है, समझ में आता है, बैंक में बैलेंस चला गया। दो अकाउंट ऐसे हैं जो कि कैंसिल नहीं हो पाए, वो स्टिल ओपन रह गए। जब मैं इसका लेजर बनाऊँगा ना तो ये लेजर में स्टिल मुझे दिखेगा अलॉटमेंट का पैसा दिखेगा और एडवांस भी दिखेगा, जबकि सच्चाई क्या है, ना तो अब अलॉटमेंट बचा और ना ही मेरे पास क्या बचा, एडवांस बचा। इसलिए मैं क्या करता हूँ, उसको टैली करने के लिए मैं यहाँ पे एक दूसरी एंट्री कर देता हूँ। अगर मैं यहाँ पे एंट्री करता हूँ सर, शेयर आपका अलॉट, बैंक में पैसा अगर मैं कर दूँ ऐसे, मैं ऐसे करूँ कि bank account debit thirty, thirty eight नहीं, ट्वेल्व थाउजेंड और एडवांस ऑन अलॉटमेंट कर दूँ मैं एट थाउजेंड और टू शेयर अलॉटमेंट अगर मैं कर दूँ पूरे बीस हजार, तो आप ध्यान दोगे कि एडवांस यहाँ पे क्रेडिट है और एडवांस यहाँ पे डेबिट है। अगर ये एंट्री करते हैं तो ये वाला एडवांस भी यहाँ से यहाँ से कैंसिल हो सकता है, समझ रहे हो, यानी इसका तो कोई बता ही नहीं बचा ही। और अब शेयर अलॉटमेंट देखो, ये पूरा कैंसिल आउट हो सकता है यहाँ से यहाँ पे, यानी जो एंट्री हमारा बचा हुआ था बैंक वाला बचा हुआ है। तो देखो ये बात ठीक है कि आप चाहो तो ऐसे एंट्री कर सकते हो, लेकिन जो सही तरीका है एंट्री करने का वो ये है, जब जाके आपका बैलेंस शीट या ट्रायल बैलेंस जर्नल से जब लेजर बनाओगे ट्रायल बैलेंस, तभी आपका मैच हो पाएगा, नहीं तो एक रेक्टिफाई एंट्री मारना पड़ जाता है सबसे लास्ट में जाके। तो सीधी सी बात है सर, क्या ऐसे करें या ऐसे करें, दोनों कर सकते हैं। एग्जामिनर कई बार आपको बोलेगा open a calls in advance या calls in arrear account, open a calls in advance या कॉल्स इन एरियर अकाउंट, तब तो आपको आपको ऐसे करना होगा। कॉल्स इन एरियर या calls in advance account open करने का मतलब ये नहीं है कि आपको लेजर बनाना है। जब कभी भी लेजर बनाने को आएगा ना तो बोला जाएगा prepare a calls in advance account, तो अगर प्रिपेयर बोला जाए तो आपको इस फॉर्मेट में बनाना है। ओपन करने को कहा जाए तो कहां दिखाना है आपको, journal entry के अंदर दिखाना है। जो भी ये वाला है इसके अंदर आपने कॉल्स इन एडवांस को ओपन कर दिया। Without open a calls in advance account तो आपका ये एंट्री ठीक है। विदाउट ओपन, यहाँ पे क्या कॉल्स इन एडवांस को मैंने ओपन किया है? नहीं किया है सर, वहाँ पे मैंने कॉल्स इन एडवांस को ओपन किया है। तो कई बार एग्जामिनर इस तरीके का सवाल पूछ लेता है, विदाउट ओपन या विद ओपन। मैं जितने भी सवाल करूँगा, मैं अपने आंसर को टैली करने के लिए मैं ये वाला फॉर्मेट फॉलो करूँगा जो कि मैंने यहाँ पे किया हुआ है। तो अब आपको होपफुली ये क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से करेंगे। सर दस हजार इंटू दो क्यों ग्यारह हजार दो होगा? किस वाले की बात करते हैं? अलॉटमेंट में नहीं, अलॉटमेंट में नहीं, जैसे कि हमने एक बार एप्लीकेशन पूरा एक बार फटाफट क्विकली देखिए, पहली एंट्री एप्लीकेशन रिसीव से, उसके बाद की एंट्री आपकी जितनी भी होगी, पहली एंट्री का मतलब एप्लीकेशन का, उसके बाद की जितनी भी एंट्री होगी वो किससे होगी सर? वो सारी एंट्री होगी आपकी इशूड से। हम एप्लीकेशन रिसीव से नहीं चल सकते, किससे होगा? इशूड। यहाँ भी देखिए दस हजार है और आने वाली एंट्री ये भी दस हजार और ये भी दस हजार। सेम केस नंबर टू में भी देखिए सेम, पहली एंट्री ग्यारह हजार, एप्लीकेशन बाकी किससे हो रहा है सर? दस हजार। केस नंबर थ्री में भी पहली एंट्री किससे? ग्यारह, बाकी दस। यानी जब ओवर सब्सक्राइब का केस होता है ना, तो पहली जितना एप्लीकेशन रिसीव हुआ है उससे एंट्री करो, एप्लीकेशन वाली बाकी जितना इशूड किया है उससे। अंडर सब्सक्राइब वाले केस में क्या होता है सर? अंडर सब्सक्राइब वाले केस में जितना एप्लीकेशन रिसीव हुआ है सारी एंट्री उसी से करो, इशू का कोई मतलब यहाँ पे नहीं रह जाता। तो ये दो डिफरेंशिएट है जो कि आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे मैंने क्या करा है सर, यहाँ पे एक तो सबसे पहले पहले केस के अंदर सारे पैसे रिफंड कर दिया तो टू बैंक करके हो गया। दूसरे केस के अंदर सारे पैसे एडजस्ट कर दिए तो दो जगह इंपैक्ट आ गया, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। तीसरे केस में पार्टली रिफंड और पार्टली एडजस्ट, तो देखो यहाँ पे मैंने क्या करा, पार्टली रिफंड बैंक से हो गया, पार्टली एडजस्ट हो गया, लेकिन अलॉटमेंट के टाइम पे जो एडजस्ट हुआ है सिर्फ उसके पैसे कम करे जाएँगे, ना कि आप आठ सौ रुपए ये चार सौ रुपए भी कम कर दोगे। यहाँ तक बताइए किसी को कोई डाउट? क्लियर है? फिर से एडवांस क्वेश्चन ले कुछ, यहाँ तक हर किसी को क्लियर?